Welcome to my kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ कटहल अपनी मम्मी के अंदाज से, जैसा मेरी मम्मी बनाती हैं। उम्मीद है मुझे कि आपको बहुत पसंद आएगा। और इसमें ज़्यादा ताम झाम भी नहीं है और ये बहुत जल्दी बन जाएगा। और इसे फ्राई करके हम बनाने वाले हैं बहुत ही अलग अंदाज से। वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दें, जिससे कि आपको मेरी रेसिपी के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट शॉमेंट भी कर दिया करो आप, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलेगा। एक लाइक बनता है मेरी रेसिपी के लिए। अगर आप मेरे वीडियो पर, मेरी रेसिपी पर कमेंट करोगे तो मुझे ये पता लगेगा कि आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही हैं। रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अच्छा तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
700 ग्राम आधे किलो से ज़्यादा कटहल लिया है।
उसे मैं काट के आपको दिखा रही हूँ क्योंकि आगे का और पीछे का भाग काट दिया जाता है क्योंकि वो बहुत हार्ड होता है। सात आठ प्याज लिया है,
एक से डेढ़ इंच अदरक लिया है,
चार हरी मिर्च, तो प्याज को हटा दिया है काट करके, सब्जी में उसे मैं यूज करूंगी। और ये मैंने लहसुन लिया हुआ है दो टेबल स्पून और ये इसे दरदरा पीसना है। मैं मिक्सी के छोटे वाले जार में पीस रही थी तो मैं दो बार में पीसी हूँ। आप बड़े वाले जार में पीसोगे मिक्सर ग्राइंडर में तो आप एक बार में ही पीस सकते हो। अच्छा, मसाले के लिए क्या किया है, दो चम्मच किचन किंग लिया, दो चम्मच हल्दी और दो ही चम्मच गरम मसाला लिया है और इसे मैं भिगोऊंगी। दो चम्मच ये लाल मिर्च पाउडर लिया है और ये गरम मसाला मेरा खुद का बनाया हुआ है, मैं कभी इसकी वीडियो डालूंगी तो आप ज़रूर देखना। और ये पानी डाल करके मैं इसे भिगो के रख दूंगी एक साइड में। कढ़ाई में तेल लिया है जिसमें मैं सारे कटहल को डाल करके फ्राई करूंगी और इसे बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है और बहुत ही केयरफुली आप इसे फ्राई करोगे कि ये टूटे ना। तो आप स्पैचुला से या फिर जिस भी चम्मच से आप चला रहे हो बहुत ही अच्छे से इसे चलाना। वैसे मैं सजेस्ट करूंगी आपको कि इसे इसी तरह के स्पैचुला से चलाइए। और अगर आप नॉन स्टिक में बनाते हैं तो फिर वो जो सिलिकॉन का स्पैचुला आता है आप उससे बना सकते हैं। तो मैं तो ये ज़्यादा बना रही हूँ, मेरे पास छोटी कढ़ाई है नॉन स्टिक की, इसलिए मैं बड़ी कढ़ाई इसे ली हूँ एल्यूमिनियम की। मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है मैंने, आप मस्टर्ड ऑयल डालोगे तो बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ेगा, मतलब सरसों का तेल। आप देखिए मैं किस तरह फ्राई कर रही हूँ, तो आप घर पर इसे ज़रूर बनाइएगा और मेहमान भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अगर आप अपने घर पर बना के अपने मेहमानों को या अपने घर वालों को खिलाओगे तो आपकी बहुत तारीफ होगी और देखना आपसे ये रेसिपी जरूर पूछेंगे वो। गैस के फ्लेम को आपको मीडियम रखना है। तो फ्राई करने के लिए थोड़ी-थोड़ी देर पर हम इसे चलाएंगे, बार-बार नहीं चलाना है, थोड़ा रुक-रुक करके चलाना है और इसे अच्छे से हमें आधा तो पका ही लेना है इस तरह से। और आधा मसाले में मैं भूनूंगी इसे, तो आप उसे ज़रूर देखना कि मैं किस तरह से भून रही हूँ।
और उसे मसाले के साथ किस तरह से भूनना है, ये ट्रिक आपको मैं बताऊँगी। तो इस तरह से सारे कटहल को तो नहीं, आधे कटहल को मैंने फ्राई किया है और आधे कटहल को बाद में फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा कि कटहल हमारा अच्छे से फ्राई होगा। आप इसी तरह से करना अगर आपके पास ज़्यादा कटहल है तो। तो अब फ्राई करके इसी तरह से कलर होना चाहिए। आपको जैसा कलर लगता है अच्छा वैसा आप रख सकते हो। तो अब ये जो है जीरा और ये हरी इलायची, बड़ी इलायची और काली मिर्च और तेज पत्ता, इसे डालकर तड़का लगाया और प्याज का ये जो पेस्ट हमने बनाया था उसे डाल दिया और ये दरदरा पीसना है आपको, महीन नहीं करना है। अगर आप महीन करोगे तो टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा और वो ज़्यादा जल्दी लाल भी नहीं होगा
और जल्दी पकेगा भी नहीं।
और आपको इसे दरदरा पीसना है जिससे कि ये जल्दी पक जाए और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इससे। इसे कलरफुल बनाने के लिए मैं आगे वीडियो में बताऊँगी कि मैंने इसमें क्या किया है। आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा एक एक पार्ट। और अच्छा मैं प्याज को डालना भूल गई थी, ये बारीक कटे हुए वालों प्याज को, तो इसे मैं फिर से फ्राई कर रही हूँ एक अलग कढ़ाई में और इसे इस तरह से फ्राई करके बस उसमें डाल देना है। इतना ही कलर रखना है प्याज का। और इस तरह से फिर करने के बाद मसाला डालना था, लेकिन मैं भूल गई थी, तो अब मैं आपको इस तरह से दिखा रही हूँ कि इस तरह से भी चलिए, अगर आप भूल जाते हैं आप भी तो आप भी ऐसे कर सकते हैं। और ये जो मसाला भिगोया था इसे डाल देंगे और फिर अच्छे से इसे भूनेंगे। और ये थोड़ा सा पानी लेकर के बोल में इसे डाल दिया था, जिससे कि सारा मसाला आ जाए हमारी कढ़ाई में। और इसे हमें अच्छे से पहले मिला देना है, तो खूब अच्छे से इसे मिक्स करिए और उसके बाद इसे पकाइए। और थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाते रहिए, जिससे कि मसाला जले नहीं और मसाला हमारा अच्छे से पक भी जाए और इसका कलर भी अच्छा आ जाए। और कलर अच्छा आ जाए ये तो आपको पता ही होगा कि इसमें तेल ऊपर आ जाता है, जिससे कि हमें ये पता लग जाता है कि मसाला पक भी गया है और कलर भी आ गया है। और बीच-बीच में मसाले को ऐसे पकाने के समय हमें पानी डालते रहना है, जिससे कि मसाला जले भी नहीं और मसाले में टेस्ट भी बढ़ेगा ये पानी डालकर। तो थोड़ा-थोड़ा बस पानी हमें डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। हमें बस पानी इतना डालना है कि मसाला हमारा जले नहीं।
मसाले को भी आप भूनते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखोगे।
तो बीच-बीच में मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके मसाले को भून ली हूँ। और ये जो है कसूरी मेथी को मैं भून रही हूँ, रोस्ट कर रही हूँ इसे, जो कि मैं लास्ट में डालूँगी। तो आपको ये मैं बता रही हूँ कि अगर आप रोस्ट करके ही सब्जी में डालोगे इसे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और फिर अब क्या करेंगे, मसाले को फिर से हम भूनेंगे पानी डाल करके। इसे मैंने बीच में करके दिखाया आपको क्योंकि मुझे याद था, मैं भूल जाती थी हर वीडियो में, तो मैंने इस वीडियो में आपको ये दिखाया है कि आप इसी तरह से कसूरी मेथी को भून करके सब्जियों में डालना, कोई भी सब्जी में आप इसे डाल सकते हो तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। तो अब इसे हमें लगातार चलाते रहना है रुक रुक करके और अच्छे से इसे पकाना है।
इसका कलर जब तक कि चेंज नहीं हो जाए और लेकिन हमें क्या करना है ना, आधा मसाला पकाना है और फिर हमें कटहल को डाल देना है और इसे अच्छे से भूनना है। तो मसाले का जो मैंने आपको बताया कि कलर चेंज हो जाए हाँ कलर चेंज हो जाए तभी आपको कटहल डालना है, लेकिन पूरा मसाला नहीं पकना चाहिए। आधा मसाला पकेगा तभी आपको कटहल डालना है और आधा आप इस तरह से कटहल के साथ मसाले को पकाओगे और कटहल भी साथ में पकाओगे। तो कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। अब मैं ये दो चम्मच नमक डाल रही हूँ। आपको जितना डालना है आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। तो मेरे यहाँ तो नमक कम खाते हैं तो मैंने 400 ग्राम कटहल में मैंने दो चम्मच दो टीस्पून नमक डाला है और इसे चला रही हूँ खूब अच्छे से। और बहुत ही बहुत ही स्लोली आपको इसे चलाना है क्योंकि ना ये टूट जाता है। तो ये टूटे नहीं, इसलिए आप इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करोगे,
कटहल को और मसाले को आपको साथ में भूनना है।
बहुत ही अच्छे से पकाओगे। और ये जो पानी डाल रही हूँ मैं बीच बीच में तो थोड़ा ही थोड़ा पानी आप भी डालोगे, जिससे कि कटहल में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और मैंने आपको बताया कि कढ़ाई जलेगी नहीं मतलब कढ़ाई में मसाला नहीं जलेगा। और कढ़ाई में अगर मसाला लग जाता है तो फिर उसका टेस्ट जला हुआ स्वाद आता है। तो इसलिए उससे बचने के लिए भी हमें ऐसा करना होता है, पानी डाल डाल करके चलाना होता है बीच बीच में। और इसे मैं ढक दी हूँ। ढकने के बाद फिर से थोड़ा सा रुक करके चलाया है मैंने, क्योंकि थोड़ी देर तो ढकेंगे ही, जिससे कि कटहल हमारा पक जाए। तो कवर कर करके ही इसे अच्छे से पकाना है, अच्छे से भूनने के बाद। पहले आप ढक करके इसे नहीं पकाओगे, नहीं भूनोगे, पहले आप अच्छे से भून लोगे, उसके बाद आप इसे ढक करके पकाओगे और बीच बीच में चलाते रहोगे। और इससे क्या होगा कि ये नहीं जलेगा, कटहल पक भी जाएगा अच्छे से, कलर भी इसमें बहुत अच्छा आ जाएगा। मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे पकाओगे, गैस का आंच जो है आपको मीडियम ही रखना है। आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा, मेरे बेटों को ये बहुत पसंद आता है। मेरे हाथ का उसे बहुत पसंद है, मम्मी के हाथ का भी उसे बहुत पसंद है और मैं अपनी मम्मी के स्टाइल से बना रही हूँ। मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती है इसे फ्राई करके और खूब अच्छे से मसाले को भून करके। और खैर मैं जो भी रेसिपी बनाती हूँ, मेरी मम्मी का ही ज़्यादा उसमें स्टाइल होता है मतलब मम्मी के स्टाइल से बनाती हूँ मैं। और बहुत हद तक मेरा भी एक्सपेरिमेंट होता है। आ, मैं कुछ कुछ अपनी रेसिपीज़ में एक्सपेरिमेंट करती हूँ, जैसे कि मैंने पिछले अपने रेसिपी में कढ़ाई पनीर को भून करके बनाया था, मैंने वो रेसिपी जो डाली है आप प्लीज़ उसे ज़रूर देखना।
और हाँ कटहल को हमें क्या करना है, हमें देखना है बीच में इसको कि ये पक गया है या नहीं। अगर नहीं पका है तो हम इसे फिर से डाल देंगे और फिर से पकाएँगे। तो मैंने ये चेक करके आपको दिखाया, ये नहीं पका है तो मैंने फिर से कढ़ाई में इसे डाला और फिर से कवर कर दिया है और फिर पकाएँगे इसे अच्छे से, क्योंकि ये पका नहीं है। तो अभी इसे हमें पानी डाल करके तो ऐसे ही बीच बीच में हमें पानी डालते जाना है और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए और बहुत ही स्लोली इसे चलाना है।
फिर से पकाना है।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये टूटे नहीं तो बहुत ही सावधानी से इसे चलाना है आपको। मैंने वीडियो का एक भी पार्ट स्किप नहीं किया है, जिससे कि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाए ये कि ये किस तरह से मसाले को भूनेंगे, किस तरह से कटहल को भूनेंगे। ये मैं आपको इस तरह से तोड़ के दिखा रही हूँ, चम्मच से काट के दिखा रही हूँ और देखिए स्पैटुला से भी काट के दिखा रही हूँ। और मैंने अलग से भी आपको इसे काट करके दिखाया है कि ये पक गया है या नहीं। अच्छा तो अभी तो ये पका नहीं था तो मैंने पानी डाल करके
फिर से इसे पकाया है।
और फिर से लिड लगा देंगे और देखेंगे कि हमारा कटहल पक गया है या नहीं। जब पक जाए तो हम गैस का फ्लेम ऑफ़ करेंगे, लेकिन ऑफ़ करने से पहले हमें 10 मिनट पहले गरम मसाला डालना है और वही कसूरी मेथी जो मैंने आपको दिखाया कि रोस्ट करना है उसे और फिर इसके बाद इसमें डालना है, तब ये टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसका। तो अब देखिए मैं चम्मच से इसको निकाल करके फिर से आपको दिखा रही हूँ कि अब ये पका है या नहीं। तो अब जो है इसे मैं काटूँगी और देखिए ये बिल्कुल अच्छे से पक गया है अब। और ये बहुत अच्छे से वैसा पकना नहीं चाहिए जिस तरह की वो एकदम हलवा लगे। और इसी तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। और मैं नमक थोड़ा सा मुझे कम लगा तो मैं नमक थोड़ा सा और डाल रही हूँ। और इसे फिर से देखिए मैं चला रही हूँ बहुत ही अच्छे से, सावधानी से, जिससे कि कटहल हमारा टूटे नहीं। और ये देखिए हमारा कटहल पक करके रेडी हो गया है। और पानी डाल करके बैलेंस करना है इसकी ग्रेवी।
तो हमें इतना पानी डालना है कि बस कटहल हमारा डूब जाए। बस थोड़ा पानी डालना है कि कटहल पूरा भी ना डूबे।
सूखा सूखा सा कटहल बनता है और बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं अच्छा लगता है। और जब ये गाढ़ा होता है तभी ये बहुत अच्छा लगता है खाने में और देखने में। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डालोगे तो फिर नहीं अच्छा लगेगा।
गरम मसाला और कसूरी मेथी डाल रही हूँ मैं इसमें अब।
अब मैं क्या कर रही हूँ, एक तड़का लगा रही हूँ। मैंने देसी घी डाला है दो चम्मच और फिर ये जो है लाल मिर्च डाला है। मेरे पास कश्मीरी मिर्च नहीं है अभी तक, सॉरी। और मैंने फिर ये नॉर्मल लाल मिर्च डाला और उसका तड़का लगा दिया है इसमें, जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, टेस्ट इन्हेंस होगा, क्योंकि देसी घी डाला है मैंने इसमें।
देसी घी इसमें डाल सकते हो।
आप इसे ज़रूर डालना तो बहुत ज़्यादा टेस्ट एनहेंस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में भी और खाने में भी। और लास्ट में इसमें आपको हरी धनिया बारीक काट करके डालना है। हरी धनिया से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। हरी धनिया डाला है मैंने, अभी इसके चला रही हूँ और जब मैं डिश आउट करूँगी तो मैं फिर से हरी धनिया उसके ऊपर से गार्निश करूँगी, जिससे कि ये और ज़्यादा कलरफुल लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो हमारा कटहल बनकर रेडी हो गया है। नेक्स्ट लेवल हमारा कटहल बन चुका है और बस मेरे मुंह में तो बहुत पानी आ रहा है जैसा कि मैं वीडियो बना रही हूँ तो। और ये देखिए हमारा कटहल बन गया है। तो आप इसे बना करके अपनी फैमिली में एंजॉय करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इस तरह से अगर आप कटहल बनाओगे तो बहुत ज़्यादा आपको तारीफ़ मिलेगी और आपसे ये रेसिपी सब पूछने लग जाएंगे, आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी और आप दिल भी जीत लोगे सबका। तो मैं मिलती हूँ आपसे नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye, see you soon.